हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है InfoTales पर। अब इस दुनिया में बहुत बड़े-बड़े दिल वाले लोग रहते हैं। कोई अपनी पूरी संपत्ति दान कर देता है और हर बार नई शुरुआत करता है, तो कोई अपने Employees को मर्सिडीज और फ्लैट्स बोनस में देता है। ऐसे ही एक और बड़े जिगर वाले बिजनेसमैन हैं Girish Mathrubootham, जो अपने Employees को सैलरी नहीं बल्कि एक तरह से कंपनी में पार्टनरशिप देते हैं। है ना बहुत कमाल की बात? गिरीश की IT company Freshworks Inc में आज 75% Employees शेयर होल्डर हैं। कहने को तो Girish Mathrubootham Freshworks Inc नाम की इस कंपनी के फाउंडर और सीईओ हैं, पर इसमें काम करने वाले ज्यादातर Employees आज इसके हिस्सेदार हैं। कुछ दिन पहले ही Freshworks इंक ने अमेरिकी एक्सचेंज नैस्डैक में धूम मचा दी थी और इसके साथ ही इस कंपनी ने अपने 500 Employees को करोड़पति बना दिया। इन Employees में से उनहत्तर की उम्र तो अभी 30 साल से भी कम है। Freshworks इंक नैस्डैक में लिस्ट होने वाली भारत की पहली सॉफ्टवेयर एज सर्विसेज और यूनिकॉर्न कंपनी है। गिरीश की इस कंपनी के शेयर्स ने नैस्डैक इंडेक्स पर अपने इशू प्राइस से 21% प्रीमियम पर एंट्री की और देखते ही देखते कंपनी का मार्केट कैप 12 अरब डॉलर के ऊपर पहुंच गया। गिरीश किसी अमीर परिवार से नहीं आए हैं, बल्कि उनके पिता बैंक में काम करते थे और उन्होंने भी एक सॉफ्टवेयर कंपनी में काम किया। इसीलिए वो आम Employees के सपने को अच्छी तरह समझते हैं। वो चाहते हैं कि जिन लोगों ने कंपनी बनाने में दिन रात मेहनत की है, उन्हें इसका इनाम मिलना चाहिए। गिरीश के अनुसार उन्होंने खुद BMW खरीदने के लिए ये कंपनी शुरू नहीं की, बल्कि वो ये चाहते हैं कि कंपनी के हर कर्मचारी के पास BMW हो। भारत के बजाय अमेरिकी एक्सचेंज में कंपनी लिस्ट कराने के बारे में भी उनकी राय यही है कि Freshworks इंक शुरुआत से ही एक ग्लोबल कंपनी रही है और 120 से ज्यादा देशों में इसके कस्टमर्स हैं और कंपनी में ज्यादातर रेवेन्यू अमेरिका से ही आता है। साल 2010 में Freshworks इंक की शुरुआत हुई थी और कंपनी को पहली फंडिंग 2011 में मिली। साल 2021 में इसका एनुअल रैंकिंग रेवेन्यू उनचास फीसदी तेजी के साथ 30 करोड़ डॉलर तक पार कर गया है। गिरीश ने अपनी कंपनी के जरिए स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करने के लिए एक फंड भी बनाया है। आज इस कंपनी के दफ्तर दुनिया के कोने-कोने में फैले हैं, जिनमें पेरिस, नेदरलैंड्स और फ्रांस जैसे देश शामिल हैं।
Girish Mathrubootham सुपरस्टार रजनीकांत के जबरदस्त फैन है। रजनीकांत के लिए उनकी दीवानगी का आलम यह है कि जब भी रजनीकांत की कोई नई फिल्म रिलीज होती है तो वो अपने एम्प्लॉइज के लिए चेन्नई में पूरा हॉल बुक करा लेते हैं। आज के जमाने में भला कौन किसके लिए इतना सोचता है? इसके लिए तो बहुत ही बड़ा दिल होना चाहिए। Bill Gates, Warren Buffett, Azim Premji जैसे हजारों लोग हैं दुनिया में जो जितना कमाते हैं उसमें से पिचानवे फीसदी परसेंट डोनेट करके हर बार नई शुरुआत करते हैं। अब एक बॉस सिर्फ अपनी हाँ में हाँ मिलाने वाले फॉलोअर्स ही नहीं बनाता, वो भविष्य के बॉस, आगे बनने वाले लीडर्स को तैयार करता है। तो बॉस बने हैं तो ग्रूम करिए अपने साथ वालों को और अगला बॉस बनाना शुरू कीजिए।